हेलो फ्रेंड्स आज हम इस वीडियो में स्टार्ट करने जा रहे हैं अपनी अगली वीडियो जिसमें हम देखेंगे अपने UP UP में एक एकजाम होता है Post Graduate Teacher का मतलब UP का PGT एकजाम उसमें भी Biology का जो कब हुआ था 2002 में ठीक है कहने का मतलब UP PGT Biology 2002 का जो एकजाम हुआ था उसका हम आज देखने वाले हैं solution ठीक है चलिए फिर देखते हैं पहला कोशन है dominant flora कौन था 200 million साल पहले तो वो थे हमारे gymnosperms अगले कोशन में हमसे पूछा गया है जो हम लीची खाते हैं उसमें जो खाने योगे भाग है वो कौन सा होता है वो होता है हमारा aryl जो की क्या होता है funiculus का juicy out to growth ठीक है तो यह थे हमारे पहले के दो question ठीक है अब हम चलते हैं अगले question की और अगले question में हमसे पूछा है जो जो ट्रापा एक fruit है ठीक है उसके जो spines होते हैं वो modified क्या होते हैं तो apples की modified form होती है ट्रापा होता है water chestnut ठीक है अगला question है जो caster का जो seed है जिसमें से तेल हमें मिलता है वो किस पार्ट से मिलता है तो मिलता है seed के endosperm से ठीक है और यह जो caster का जो तेल है इसको resinous oil भी कहते हैं ठीक है अगला question है oil is the reserve food in oil जो है reserve food किस में मिलता है तो देखो यह हमारा generally मिलता है किस में xanthophyce में ठीक है कभी कवार यह हमारे chlorophyce के member होते हैं उसमें भी मिलता है oil drops ठीक है लेकिन reserve food की जब भी हम बात करेंगे तो हम xanthophyce के member को ही correct answer चुनेंगे ठीक है तो दिये हुए option में से जो हमारा वो चीदिया है यह क्या है xanthophyce का member ठीक है लेकिन clamadomunas में भी oil के drops present होते हैं ठीक है जो किस में आता है chlorophyce में चलते हैं फिर यह अगले question की or अगले question में हम से पूछा है जो हमारा lycopodium है lycopodium में actinous steel was a species में मिलती है तो मिलती है lycopodium cirratom his वे वेरा question में चिल vegooze जो बीज होता है बतलब chili is the seed of chil Goza किस का seed होता है minus gardenia का होता है चलते हैं अगले question में हम से पूछा गया है जब दो mutation एक ही functional unit या फिर different functional unit पर हो तब हम उसे क्या बोलते हैं या फिर किस से वो confirm होते हैं तो वो होते हैं complimentation test के द्वारा confirm किये जाते हैं ठीक है अगला question है जो downy mildeo होता है of p in downy mildeo of p yellow to brown scattered patches of discolored area appear on कहने का मतलब है जो मटर के पौंधे में जब yellow से brown color के patches present होते हैं अलग-अलग हिस्थों पर वो आपको कहाँ पर देखने को बलते हैं तो वो देखने को बलते हैं leaflet और stipule के upper surface पर ठीक है अगला question में है जो kaitin है kaitin का formula तो kaitin का formula होता है c h n o 22 54 4 21 ठीक है तो यह तो था याद करने का तरीका बाकि मैं आपको simple बता देता हूँ carbon 22 hydrogen 54 nitrogen 4 oxygen 21 21 ठीक है तो हमारा option number B क्या होता है kaitin का formula ठीक है चलते हैं अगले question के और अगले question में हमसे पुछा है evolution को बताने वाली जो latest theory है वो कौन सी है वो होती है हमारी synthetic theory है चलते है अगला question है हमारा जो gyno basic style है वो किस family के member में मिलते हैं तो वो मिलते हैं lemiaci family के members में चलते हैं अब यह gyno basic style क्या होता है तो जब overi के base पर से overi के base पर से style arise हो तब हम उसको क्या बोलते हैं gyno basic style चलो अगला question है the role of inorganic element in plant growth was first indicated by मतलब plant के growth में inorganic element का role सबसे पहले बताया था नौक ने लेकिन inorganic को essential elements माना है किसने arnon और stout ने चलते हैं अगले question की और अगले question में हम से पूछा है क्या जो हमारा karyopsis है यह किस family का fruit है तो यह होता है poesy poesy family में जितने भी member होते हैं उनके जो fruit है उसको हम क्या बोलते है karyopsis बोलते है karyopsis होता है grain या इसको seed भी हम कहते है चलते है अगला question है rudimentary seed habitat किस में देखी जाती है यह सिला जिनरला में देखी जाती है अगला question है जो polysiphonia है इसमें हमारा alternation of generation है वो कैसा होता है तो वो होता है trifasic thin face वाला और di diplo-biontic चलते है अगला question अगला question है वो organism बताओ या फिर वो species बताओ जिसमें spore mother cell और elator mother cell वो दोनो same cell generation में मिलते हूँ चलते है तो वो है हमारा markensia चलते हैं अगले question के और अगले question में हमसे पूछा है क्या जो optiblow stream- condition है वो किस family में मिलती है तो यह मिलती है हमारी karyophyllacy में अगला question है सबसे पहला transgenic plant है वो कौन है तो वो है हमारा flavor tomato ठीक है लेकिन जब भी बात होगी transgenic plant जो हमने बनाया हो किस के लिए मतलब rapid production के लिए rapid production मैं बोलूँ यह मैं बोलूँ हमारे sales के लिए बेचने के लिए या वो बोलता है ना manufacturing के लिए हमने transgenic plant बनाया हो manufacturing के लिए या अपने production के लिए या उसका ज्यादा इस्तेमाल करने के लिए तो वो है हमारा tobacco ठीक है याद रख लेना इसको tobacco अगर first transgenic plant पूछा जाए तो होगा flavor saver tomato खाली tomato भी option में दिया जा सकता है लेकिन जब commercial पूछा जाएगा तो commercial में हमेशा answer होगा tobacco ठीक है वो transgenic plant बताओ जिसका हमने commercial use किया है तो वो है tobacco ठीक है या जिसका हमने commercially use करने के लिए बनाया था पहला transgenic plant वो tobacco उसका correct answer होगा अगला question है जो dog lichen है इसको हम किस नाम से जानते हैं जो हमारा पैल्टी जरा Kenya है इसको हम dog lichen के नाम से भी जानते हैं अगला question अगले question में हम से पूछा है जो हमारा गौलगी complex है वो किस काम में involved होता है तो यह क्या होता है secretory process में involved होता है गौलगी complex अगला है pariental या parietal placentation किस में देखने को मिलती है यह मिलती है mustard में sarso में और argymon में parietal placentation parietal placentation कैसी होती है आप यहाँ पर देख सकते है यह ovule है यह इसके periphery पर लगा हुआ है mustard आता है brassica compost is इसको क्या है scientific name चलते हैं अगले question की और अगले question में हमसे पूछा है क्या which genus of kukurbidesi is bisexual flower वह genus बताओ kukurbidesi का जिसमें bisexual flower होते है मतलब male और female जो flower है मतलब male और female reproductive part है वह एक ही flower में मिलते है वह होते हैं हमारे c पीर पॉनों में चलते हैं फिर अगले question की और अगले question में हमसे पूछा है चलते हैं अगले question की और अगले question में हमसे पूछा है endo sperm ऐज़े gametophytic tissue किसमें जो endo sperm है वह gametophytic tissue होता है तो वह किसमें होता है हमारा हमारे gymnal sperm में होता है मतलब option number E क्या होगा correct answer होगा चलते हैं फिर अपने अगले question की और अगले question में हमसे पूछा है जो हमारा hormone है which has negative effect on apical dominance apical dominance में जिसका negative effect हो वो होता है cytokinin क्या करता है cell division apical dominance का मतला होता है जो plant की apical cell है यहां से growth रुख जाती है वो किसके कारण होती है oxygen के कारण ठीक है लेकिन cytokinin करता है यहां पर cell division और यहां पर growth बढ़ती रहती है oxygen lateral जो elongation में help करता है एपिकल को रोके lateral elongation में help करता है चलते हैं अगले question क्यों अगले question में हमसे पूछा गया है hetero styli is a contravence for cross pollination in कहने का मतलब है hetero styli किसमे देखने को मिलती है वह मिलती है primula में oxalis में और flex में चीक है अगला question है the parent in graminy is generally represented जो graminy में parent है वह किसको दर्शाता है तो दर्शाता है ludicule को जो 2-3 numbers में present हो सकते हैं चलते हैं अगले question की और अगले question में हमसे पूछा है क्या जो chromatids joined together by a duplicated but unseparated centromere इसे हम क्या बोलते हैं कहने का मतलब है chromatid duplicate हो गए वह join भी है लेकिन separate उनका centromere जो है separate नहीं हुआ है वह कैसे है unseparated centromere तो इस condition को हम क्या क्या बोलते है sister chromatid चलते हैं अगले question की और अगले question में हमसे पूछा है जो ribonucleos है यह किस type के enzyme का example है तो यह lias का example है ठीक है चलते है फिर अगले question की और अगले question में हमसे क्या पूछा गया है watch area causes watch area क्या करता है हमारा elephant이is चलते हैं अगले question की और अगले question में हमसे पूछा है smallest feather in bird, bird में जो सबसे छोटा feather होता है, उसको हम क्या बोलते हैं, तो उसको हम बोलते हैं down feather, चेक है, यह सबसे छोटा होता है, इसमें ऐसे लगे होते हैं feathers, बाकि जो फ्लू प्लू है, यह एक fine होता है, long होता है, इसके tip पर ऐसे feathers present होते हैं, चेक है, लेकिन आप size के आप से देखेंगे, तो सबसे छोटा down ही होता है, चेक है, चलते हैं फिर अगले question की, और अगले question में हम से पूछा है, membranous structure separating the scala vestibule and scala media of mammalian air rays, तो वो होती है, resinar membrane, इसमें आप ऐसे याद कर लो, देखो, vestibule, media और tympheny, ठीक है, यह तीन को आप याद कर लो, Scala vestibule, Scala media और Scala tympheny, यह तीन ऐसे होते है, vestibule और media को जो separate करता है, वो membrane का नाम है, resinar membrane, यहाँ पर R लिख दो, चीक है, और हमारा media और tympheny को जो separate करता है, उसका नाम होता है, basilar membrane, तो ऐसे याद कर लो, V, MT, बीच में R और B, चीक है, अब चाहे आप से यह दो पूछ ल या यह दो पूछ ले, आप असानी से उसका अंसर बता सकते है, चीक है, चलते हैं, अगले question के और, अगले question में हमसे क्या पूछा गया है, man get killed by cyanide, because it affect the function of, इनसान जो है, cyanide से मर जाता है, क्योंकि वो किसको affect करता है, तो cytokrome oxidase को वो affect करता है, ठीक है, क्योंकि यह cytokrome oxidase के copper से attached जो आता है, चीक है, cytokrome oxidase में, जो copper है, यह उससे attached हो जाता है, और irreversible inhibition करता है, मतलब, एक बार इसने अगर इसका shape, size, या इससे attach हो गया, तो फिर यह दुबारा आसानी से, de-attached नहीं हो सकता है, चीक है, चलते हैं, अगले question में, अगले question में हमसे पूछा आया है, नोड देखी जाती है, चीक है, चलते हैं, अगले question के और, अगले question में हमसे पूछा है, जो हमारा branchia estroma है, इसमें, जो oocyte है, उसे हम क्या बोलते हैं, तो वो होते है, oligo lecithal, अगला question है, energy flow जो है, वो एक कैसा process है, तो यह एक non-cyclic process होता है, हमेशा, चीक है, चलते हैं, अगले question के और, अगले question में हमसे पूछा है, सबसे पहले जो national park बना था, तो आप यहीं से समझ सकते हैं, कौन सा बना था, corvette national park, जो की कहा है, उत्राखंड में है, उत्राखंड में भी राम नगर में है, चीक है, वहाँ tiger के लिए ज्यादा famous है, वहाँ इन लोगोंने क्या तक है tiger, चीक है, अगले question में है, from N3 asama is obtained, कहने का मतलब है, जो यह N3 asama है, इस में से किस type का silk obtained होता है, तो मुवा silk हमें इस species से प्राप्त होता है, ठीक है, अगले question में हमसे पूछा है, post cocoon processing, जो है, silkworm में, वह कौन से होती है, तो वह होती है, हमारी stiffling, चीक है, अगला question है, social insect का example कौन सा है, तो वह है, bombex, bombex मोरी जो है, वह हमारे social insect का correct answer है, ठीक है, बाकी, यह जो हमारे callotreams होते हैं, यह क्या होते है, termites, ठीक है, मतलब दीमक, जो हमारी लकडी को खोकला कर देते हैं, अगला question, अगला question है, हमें, जो study of genetic improvement of human race is called, मतलब study करना है, genetic improvement of human race की, तो हम इसको क्या बोलते है, इसको बोलते है, eugenics, यह हम eugenics में study करते है, genetic improvement of human race की, पूछा गया है, fossil of neanderthal men were first found in, जो neanderthal men के, जो अवशेश हैं, मतलब fossils हैं, उनके, वो कहां पे, सबसे पहले मिले थे, जर्मनी से, जर्मनी में भी कहां पे, एक घाटी है, यह valley है, नेanderthal valley से, चलते हैं, अगले question की और अगले question में, हम से पूछा गया है, सब class, बताओ, किसकी, पिला, गलोबूसा की, तो सब class होती है, प्रोसो, ब्रैंकिया, अगला question है, डक्तस बुटैली किस में present है, वो present किस में होता है, राना टेगना में, राना टेगना मतलब, फ्रॉं की बात हो रही है, यहाँ पर, चलते हैं, अगले question की ओपर, अगले कोशन में हमसे पूछा गया है hollow interior of the vertebrum is called जो vertebrum का hollow interior होता है अंदर से खोकली होती है तो उसको हम क्या बोलते हैं उसको हम बोलते हैं little ventricle चलते हैं अगले कोशन के और अगले कोशन में हमसे दिया गई है matching तो देखो आप जब matching देखेंगे तो जो हमारा साइटोक्रोम ऑक्सिडेज है साइटोक्रोम ऑक्सिडेज कहां मिलता है inner membrane of mitochondria मतलब एक का क्या है option number two चीक है बाकी आप देखेंगे इसमें जो मैलेट dehydrogenase है यहां पर matching दे रखिया न तो देखो माइटोक्रोम ऑक्सिडेज आपको कहां मिलता है inner membrane of mitochondria में और मैलेट dehydrogenase आपको मिलता है outer membrane of mitochondria में ठीक है मतलब four का क्या हो जाएगा D तो आप देख सकते हैं one का क्या A का क्या है तो A का 2 है और D का क्या है four मतलब option number D क्या होगा आपका correct answer होगा चीक है लेकिन इसको थोड़ा और देख लेते हैं detail में एक बार तो देखो यहां पर इसका answer दे रखा है साइटोक्रोम उक्सिडेज जो है यह आपको mitochondria के inner membrane में देखने को मिलता है ठीक है क्योंकि TGT मैंना सिर्फ यही दो एक पूछा जाता है एक साइटोक्रोम उक्सिडेज कहां पर प्रेजेंट होता है करके तो देखना यहां पर जो हम अभी था क्या मैलेट, डिहाइडोजिनेज, साइटोक्रोम, फैटी ऐसेड और एडिनाइलेट काइनेज यह चार का पूछा गया है मैलेट, डिहाइडोजिनेज कहां था माइटोकॉंट्रिया के मेट्रिक्स में emailic dehydrogenase mitocondria के matrix में mitocondrial matrix मतलब D का होगा 3 तो इसी साब सिर्ट जो हमारा option होगा वो होगा option number 2 होगा तो option number 2 correct होगा इसका ठीक है चलते हैं फिर अगले question के और अगले question में हम से पूछा है कि जो हमारा ribozome ATS ये दो sab unit से बना होता है एक 60 एक 40 तो यह बताू, जो Ivan Catein, जो इसमें present होता है वो बताओ, जो इन दोनों unit को जोड़ के रखता है, तो वो उसमें क्या-kya present होता है, एक तो उसमें हमारा होता है, magnesium, दूसरा होता है उसमें potassium, चीक है, mg2 plus और k plus, यह दोनों मिलते हैं, किसमें, ribosome के, मतलब उसको, जो, इन दोनों subunit को associate करने में help करते हैं, चीक है, मतलब इन दोनों को बांद के रखते हैं, चीक है, चलो फिर, अगले question के उचलते हैं, अगला question है, heteromorphic nuclei, heteromorphic nuclei का मतलब है, दो अलग अलग टाइप के nuclei, या वो nuclei जो दिखने में क्या हो, अलग अलग हो, ऐसा होता है न, आपका किसमें, पिरमेशयम में, दो नूखला होता है, 1 ये 2 टाइप के nuclei के मलते हैं, पिरमेशयम में, और पिरमेशयम क्या है, गिराववा होता है या किस से बाउंडड होता है एक्जो उक्यू पेटल से बेशियो पेटल से और सुपरा पेटल से ठीक है ये तीन बोन होती है जो इसको सराउंड करती है अब ये फोराम एन मैगनम है क्या तो जो हमारा हम वह एक हमारा जो मैमल्स में जो स्कल होता है इसको हम बोलते हैं यह जो होलो स्पेस होता है इसको हम बोलते हैं इसे बोलते हैं इसके चारो तरफ यह बोन जो है यह प्रेजेंट होती है इन ही बोनों का यह नाम है जो उपर की तरफ है इसको हम बोलते हैं supra occupetal और जो नीचे की यह base होती है जो base formation में help करती है वो होती है base view petal और जो यह exo occupetal है यह side में present होती है ठीक है तो चलते हैं अगले question के उपर अगले question में हम से पूछा है जो rabbit का atlas vertebra है उसकी खासियत क्या है या फिर वो किस से characterized होता है तो देखो उसमें centrum तो absent होता है ठीक है pre jagophysis भी नहीं होता है और post jagophysis भी इसमें absent होता है तो कहने का मतलब है option number d correct होगा all of the above characteristics चलते हैं अगले question के उपर अगले question में हम से बूला है जो coronoid process होता है mammals में वो किसका part होता है तो पार्ट होता है lower jaw का part होता है coronoid process ठीक है यह mammal के lower jaw में हमें के देखने को मिलता है को रॉनाइड प्रोसेस ठीक है अगला कोशन है इसकरवी किसी कमी से होता है तो जब विटामीन सबसे पहले देखने को मिलती है वो होती ही यॉक सेक चलते हैं अगले कोशन की उपर अगले कोशन में हमसे पूछा है अबायसल जो form of animals हैं वो कहाँ पर मिलते हैं तो देखो ये मिलते हैं डीप सी में मिलते हैं और डार केरिया ओफ सी दोनों में मिलते हैं चीक है लेकिन जब यह 4th वाली statement हमारी 3rd नंबर पे होती मतलब इसमें क्या होता above ecological condition मतलब above ecological condition exist तो हमारा option नंबर क्या होता 3 correct होता लेकिन हमारा क्या है यह above वाली condition कहां पे ते रखी है 4th में ठीक है और जो abysl form animals है उनमें water quiet नहीं होता है तो बचा option 1 और 2 तो इन नोनों मैंसे जो most correct answer है वो क्या होता है deep sea मतलब abysl form of animals कहां पर देखने को मिलते हैं deep sea समुद्र के सबसे गहरे वाले हिस्से में और सबसे ज्यादा animals समुद्री animals यहां पर देखने को मिलते हैं चलते हैं फिर अपने अगले question के उपर इसमें हमसे पूछा है जो silk क्या है यह क्या है तो silk एक type क्या होती है protein होती है चीक है यह silk का जो chemical nature है वो कैसे protein की तरह है अगला question अगले question में हमसे पूछा है सबसे ज्यादा stable RNA तो RNA तीन type का होता है RRNA MRNA और TRNA तो जो ribosomal RNA होता है यह होता है हमारा सबसे ज्यादा stable होता है चीक है अगला question है peripetus resemble करता है arthropoda से कहने का मतलब है arthropoda की ऐसी कौन सी property या कौन सी characteristic peripetus में देखी जाती है तो वो है dorsal oscillated heart चीक है अगला question अगले question में हमसे पूछा है क्या वो special structure बनाओ जो help करता है pollen tube की entry को ovule में चीक है मतला वो special structure बताओ जो pollen tube की ovule में जो entry में मदद करता हो तो वो है मारा arvaturator help करता है pollen tube के ovule में entry के समय अब आप बूलेंगे इसका answer synergist क्यों नहीं हुआ क्योंकि synergist help करता है वो pollen tube के egg में परवेश मतलब egg में जब entry करता है वहां पर help करता है चलते हैं अगले question के और में हमसे पूछा है sclerotum sclerotium of which one of the following fungi form या produce apothesium after germination germination के बाद apothesium बताए मतलब sclerotum होता है fungi में जैसे seed जाता है dormancy में dormancy में क्या होता है seed में जो भी मतलब जो उसका basic metabolic rate है वो कम हो जाता है या basic metabolic process है वह बहुत कम हो जाता है मतलब seed कहां चला जाता है अपनी dormancy में चीक है तो ऐसे ही जो यह sclerotium होता है यह भी fungi में एक dormancy कंडिशन है dormancy मतलब जहां पर उसकी body reaction क्या हो जाए बहुत कम हो जाए लेकिन जब यह germinate करता है फिर उसके बाद यह apothesium बनाता है तो ऐसी condition कोशन देखी जाती है किसमें rhizoctonia में चलते है अगले कोशन के और अगले कोशन में हमसे पूछा गया है क्या which of the following plant disease is not a parasitic कहने का मतलब है इन में से कौन सी parasite से नहीं होती है तो mango का necrosis यह इसको बोलते है tip of mango मतलब यहां पर black tip of mango mango यहां पर है black black tip of mango कहने का मतलब है जो arm है जो arm है arm का tip होता है न वहां पर क्या हो जाता है black color का हो जाता है ठीक है इस तरफ या इस तरफ किसी भी तरफ हो सकता है जो इसका tip होता है जो tip पर यहाँ पर black एक point बन जाता है ठीक है एक black point बन जाता है इसके tip पर यहाँ पर black black color का हो जाता है उसे हम बोलते हैं black tip of mango या mango necrosis और यह होता है जब वातावरण में CO2 जादा हो या SO2 जादा हो या ethylene gas भी क्या हो जादा हो ठीक है यह तब देखने को मिलता है अगला question अगला question है enter culture सबसे पहले किसने बताया था वो बताया था महिश्वरियन गोहा ने चीक है अगला question में हम से पूछा है edible part बताओ किसका fruit का atropus heterophilus का तो वो होता है brekt, parian और seed यह क्या होता है यह होता है हमारा jack fruit चीक है यह scientific name में jack fruit का अगला question है जो हमारा caudatinia कहां मिलता है caudatinia मिलता है heart के ventricles में अगला question अगले question में हम से पूछा है जो enzyme carbonic enhydrase है यह कहां मिलता है यह मिलता है RBC में चीक है अगला question अगला question है amphiosis का जो fertilized egg है उसके बारे में कौन सी statement true है तो देखो जो dorsal crescent होता है यह क्या बनाता है notocode इसलिए option number ही क्या है correct है अगले question के और चलते है अगले question में हम से पूछा है जो हमारी काजी रंगा wildlife century है यह किसके लिए famous है तो यह famous है one horn rhinoceros के लिए चलते हैं अगले question के और अगले question में हम से पूछा गया है fresh water non eatable fish मतला वो मचली साफ पानी में रहती है लेकिन तुम उसको तब भी नहीं खा सकते हो वो है हमारी कौन सी tetracodic kutkutia tetracodon kutkutia इसके जायत puffer fish भी बोलते हैं इसको puffer fish क्यों क्योंकि इसके अंदर toxin होता है या toxic substance इसके अंदर present होता है चलते हैं अगले question के और अगले question में हम से पूछा है क्या जो betta को इस पूछा है मतलाब जो हमारी red algae है red algae में जो carpo spores होते है जो कि deployed होते है वो कैसे होते है तो वो होते है एक तो नेग्ड और non-motile होते है चलते है अगला question है एंजियो स्पम में हम male gametophyte कि उसको बोलते है तो male gametophyte वो structure होता है जिसके अंदर क्या बनता है male gamet और जो pollen grain है उसके अंदर क्या बनते है male gamets चलते है क्योंकि embryo sec के अंदर क्या बनता है हमारा egg बनता है तो इसलिए female gametophyte पूछा जाएगा तो answer होगा embryo sec अगले question क्यों चलते है अगले question में हमसे पूछा है ऐसा कौन सा enzyme है जो oxygen से inactive हो जाता है तो वो है nitrogenase अगला question है सैफरन जो है वो किस family से belong करता है तो सैफरन जो आता है यह आता है ED-DC में ठीक है सैफरन तो आपने देखा ही होगा red color का होता हो red या pinkish वो तो color तो थोड़ा variant होता है उसकी species और वो जहां मिलता है उसके हिसाब से ठीक है चलते हैं फिर अगले question के हम से पूछा है क्या biological magnification हम किसे बोलते है तो जब भी किसका accumulation हो जाता है pollutant का एक traffic level से दूसे traffic level पर बढ़ता जाए pollutant का क्या concentration बोलूं या मैं बोलूं pollutant इकठा होते जा रहे है एक traffic से दूसे traffic level में इसी process को हम बोलते है biological magnification ठीक है और जो सबसे उपर वाली जो हमारी traffic level होगा इस पर क्या होगा सबसे ज़्यादा pollutant होगा चीक है चलते है अगले question के और अगले question में हम से पूछाए क्या strength of linkage है linkage की strength किस पर depend नहीं होती है तो उसका age of animal से कोई ले न देना नहीं है अगला question है कि जो ropellium है वो complex structure किस का है तो देखो जो ropellium होते हैं इनका number कितना है आठ 8 number में ये होते है मतलब 8 ropellium होते है किस में मिलते हैं Aurelia के medusa में मिलते है ठीक है होते कहा है ये sensory organ होता है ठीक है और उसको मतलब medusa को balance बनाने में help करता है पानी में ठीक है और यह बना होता है 5 sense organ से मिलके बना होता है यह ठीक है चलते हैं अगले question क्यों अगले question में हमसे पूछा है जो हमारी infra orbital arcade है यह किसकी खोपड़ी में देखने को मिलता है यह मिलता है pigeon के खोपड़ी में ठीक है pigeon बोलो यह इसको यहां पर बोलो और rock pigeon ठीक है pigeon को ही हम rock pigeon के नाम से भी जानते हैं, अगला कॉशन है मिशनर प्लेक्स काहां पर देखने को मिलता है तो यह मिलता है GIT में, GIT का मतलब गेस्थ्ट्रो इंटेस्टैनल ट्रेक्ट, अगला कॉशन है बायोटिक बैलैंस ऑफ नेचर सपोर्ट लाइफ बाइल अफ सैक्लिक use of same material ठीक है इसका reason है कि the heterotroph and autotroph available on the surface of earth make it possible तो ये दोनो statement बिलको सही है और जो reason है ये assertion को satisfy भी करता है इसलिए हमारा option क्या होगा one correct होगा ठीक है चलते हैं अगले question के और अगले question में हमसे पूछा है एक sap है उस sap में कहें जो head scales है और large shield जो head scale है वह है large shield से बने हुए और laurel pit देखी जाती है नाक मतलब nostril और आख के बीच में क्या देखने को मिलती है laurel pit ठीक है इसलिए इसका answer क्या होगा वाइपर होगा ठीक है ये इसके देखने को मिलता है वाइपर में देखने को मिलता है चलते हैं अगले question के और अगले question में हमसे पूछा है bird में बनती है या chick bird क्या रहा हूँ chick chick चिक के embryology पढ़ते हैं तो chick के embryology में मतलब embryo की study करते हैं तो उसमें के या एकवा से बनता है primitive state वो कितने घंटे में complete होता है तो उसका इसका cái Alzheimer's also have the idea or एट होने लग जाती है क्यूंकि इसके बाद और hansan जो node है, hansan जो node है, इसका elongation होता है, hansan node का elongation जब से होने लग जाता है, तब से ये primitive streak degenerate होने लग जाती है, ये इसका size कम होने लग जाता है, तो वो शुरुवात होता है, 18 गंटे से, तो option अगर ये ही दे रखा है, 16 से 18 गंटा, तो हमारा ये ही क्या होगा, correct होगा ठीक है, चलते हैं अगले question की, और अगले question में हम से पूछा गया है, कि जो Bruce-proof tomato है, ठीक है, ये बनाई गई है कौनसी technique का इस्तिमाल करने के बाद, तो इसमें antisense RNA technique का इस्तिमाल करने के बाद, हमनी क्या बनाया है, Bruce-proof tomato, अगले question में हम से पूछा है कि, जो हमारा ये Plutus larva है किसका Echinodermata का, इसकी characteristics क्या-क्या है, तो देखो, जो Plutus larva है, इसमें Celia alone नहीं होता है, मतलब Epical Celia नहीं होता है, सिर्फ Horizontal Celia ये भी नहीं है, सिर्फ Vertical हो ये भी नहीं है, तो कहने का मतलब है, Celia जो है, इसमें मौझूदी नहीं होता है, किसमें Echinoderms के Plutus larva में है, तो इसलिए option number D हो का, none of the above, चीक है, तो ये थे फिर हमारे इस वीडियो के questions, बाकि हम मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में